हेलो दोस्तों वेलकम तो मैं चैनल प्लांट फॉर गार्डणी में आप सभी का स्वागत करती हूं जैसा कि मेरे सामने आप लोग देख सकते हैं मेरे सामने बहुत ही प्यारे से यह फ्लावरिंग वाले प्लांट रखें जिनका नाम हैबरेड ही विशकस है और हैबरेड ही वि जिन प्लांट होगी तो वो प्लांट कैसे हैं किस फ्लावरिंग के हैं और किस कलर के इसमें फ्लावर खिलते हैं तो जैसा कि आप देख सकते हैं यह दो फूल मेरे सामने दिख रहे हैं इसका साइज तो काफी बड़ा है आप लोग देख सकते हैं और काफी जो है आज ही यह सुबह खीला हुआ है और इसमें मैं जो प्लांट मेरा यह काफी जो है कुछ बहुत ही सुंदर है और इसमें फ्लावरिंग भी बहुत अच्छी यह इतिक आनला है कि जीन प्लांटों को मैंने दिखाया है आप लोगों को तो ए से ही इसमें जो यह फ्लावर खिला हुआ आप लोग देख सकते हैं कितना प्यारा फूल खिला हुआ है और कितना सुन्दर लग रहा है इस प्लांट की हाइड भी आप लोग देख सकते हैं और इसमें कलियां भी यह देखे बनी हुई है यह देखे इस पत्ते को हटा देती हुई यह देखे एक य लगाना चाहिए हाला कि ठोड़ा जो डिटे हैं लेकिन काफी संधर लगते हैं यह फ्लावरिंग grant होते हैं और पहले आप को बताया है आप लोग को कैसे केयर करनी है और क्या क्या इन इसमें जो है मतलब रिपोर्टिंग जब करते हैं तो किन सामान की ज़रूरत होती है वो सारी चीजें मैंने बताई है लेकिन फिर मैं जैसे जैसे इन पर वीडियो बनाऊंगी जैसे जैसे जो है रिपोर्टिंग कर करेंगें, अभी। शोटे ज़ने हैं। GROD पी ज्यादा नहीं होगी, क्योंकि बहुत चोटे नाँ होगे। मैं जैसे जैसे रिपोरटिं करूंगी आप वीडियो है, रिपोर्टिंग करूंगी है जरूर होगे। ज़िए तो आज दिखाने का मक्सद यह जो ही रोल कफी सुन्दर होते हैं जम में लाई थी इनको कि युट को देखके लाई थी क्यों कि जो यह को प्लांट को नर्शिरी से ले घंख्या है तो काफ़ी मेहंगा मिलते हैं दोस्तो उसकी हाइट देख के ही लेने चाहिए उसके ग्रोथ कैसे चल रही उसकी हाइट कैसी है तो यह सारी चीजें देख के ही लेना चाहिए हमें अहला कि यह वैला जो ही विश्कस का ब्लांट है यह खुब बसूरत है आ मैं जोग सकते हsembimeter इसकी है तुछ कोष्ची है यह देखिए एक यह है दो यहां पे देखे बनी हूँ और यहां पे भी कई बनी हूँ है तीन कल्या हैं यहां पे और दो यहां पे हैं तो काफी अच्छी हाइट में देखके प्लांट को लेना चाहिए यह जब मैं खरीदी थी तब ही उसमें काफी ज्यादा ग्रोथ हो रही थी काफी ज्यादा इसमें कलिया भी बनी थी तो फ्लावरिंग देखके ही मैंने खरीदा था दोस्तों तो आज मैं आप लोगों को यही दिखाना चाहती थी कि मेरे जो ही विसकेश के जो प्लांट में खरीद के लाएं हूँ किस कलर के हैं क्योंकि जब मैंने वीडियो बनाया था तो उसमें फूल नहीं खिले थे तो अच्छा लगेगा कि किस कलर के ही विसकेश के प्लांट में खरीद के लाएं हूँ तो एक तो यह है यलो यह भी है इसमें देखिए अंदर थोड़ा सा मैरून कलर का सेड़ है और काफी खुबसूरत बहुत ही प्यारा फूल लग रहा है पास से दिखाती हूं है आप लोग और यह वाला फूल तो इससे ज़्यादा बड़ा है आप लोग साइज देख सकते हैं कितना बड़ा है पूर तो मैं यही दिखाना चाहती थे आप लोग को क्योंकि मुझे बहुत खुसी मिलने यह बहुत अच्छा लग रहा है इनको देखके कि फ्लावरिंग इतने बड़ ज्यादा केर भी नहीं करनी पड़ती इनको बस विंटर सीजन में अगर आप खरीद रहे हैं तो विंटर सीजन में आप लोग लागे इससे रख दीजिए ऐसे ही और आप लोग रिपोर्टिंग नहीं करिएगा रिपोर्टिंग करेंगे तो थोड़ा दिक्कत होगी क्योंक रखते हैं लेकिन उसकी रिपोर्टिंग मत करिएगा क्योंकि बहुत जल्दी सौक में चले जाते हैं और जब यह सौक में चले जाते हैं तो इन्हीं बचाना थोड़ा मुस्कील हो जाता है दोस्तों तो मैं यहीं बताना चाहती हूं आप लोगों को कि अभी विंटर सीजन थोड़ा सुरू होने लगेगा उसके बाद में करूंगी तब इनको गंबले में सीप्ट करूंगी तब इनकी ग्रोथ का सीजन भी चलेगा और काफी अच्छी इसमें फ्लावरिंग और ज्यादा अच्छी होगी हाला कि मैंने जो खरीदा है इपीसकेस तो इसमें बहुत ज अब ही आप लोग लाते हैं और जो है इसको रिपोर्टिंग करना चाहते हैं कि नहीं हम गंबले में सीप्ट कर दें गंबले में सीप्ट करने के बाद ही इनकी ग्रोथ अच्छी होगी तो मैं आप लोगों को कुछ चीजे बता दूँ सबसे पहली बात यह है कि अगर आप क करना जाते हैं तो इनके लिए मिट्टी का गंबला लीजिए कम से कम 12 इंची का गंबला हो और जो है मिट्टी बहुत ही ज्यादा वल्ट्रेन हो 12 इंची का गंबला इनके लिए बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि इनकी ग्रोथ बहुत अच्छी होती है इनकी जड़े बहु होंगी तो हमारा प्लांट भी हल्दी होगा तो मिट्टी का अब्रोल को ध्यान रखना है कि मिट्टी कि यूज करें जादा तर दो है मिट्टी का गमला इनके लिए सबसे ज्यादा होता मिट्टी बनाने के लिए मैंने बताया आप लोग को बहुत ही ज्यादा वर्ड्रेन मिट्टी बनानी है उसके लिए क्या करना है आपको कि एक भाग जो है आपको आपने गार्डन की स्वायल लेना है एक भाग लेना है बालू मिट्टी का एक भाग लेना है गोबर की खात का और हो सके तो एक भाग उसमें पतीयों की खात का मिलादय जो और्गेनिक होती है वो ज्यादा बेस्ट होती है लिसकस के प्लांट को गोबर की खात भी आप डाल सकते हैं और जो है इन चारों चीजों को मिक्स कर लिजिये एक एक लेक। पानी के बहुत जादा नहीं डालना है आपको जैसके एक दिन पानी छोड़ दानी जे तो दोदिन का गयब कर सकते हैं आप लोग दो दिन बात फिर इसमें जब इसकी मिट्टी एक इंच ड्राई हो जाए तब इसकी मिट्टी देखिए कि सूप गई हो एक इंच तब आपको पानी इसमें देना है तो पानी का बैलेंस भी बहुत अच्छे से बनाना है क्योंकि बहुत ज़्यादा पानी डेली डेली अगर इसमें डालेंगे तो बहुत जल्दी घराब होता है और जो है रिपोर्टिंग करते समय एक बात का धिहान रखें आप लोग मिट्टी में इसके एपसें सॉल्ट ज़रूर डालिए क्योंकि ये प्लांट हमारा बहुत जल्दी शौक में चला जाता है एक गम्ले से दूसरे गम्ले में सिप्ट करने में और फिर इसे थोड़ा बचाने में दिख्कत होती है तो एपसें सॉल्ट क्या होता है कि दूसरे कम्ले में आप सिप्ट करते हो तो उसको एजस्ट करने की इसको ताकत देता है और जो है ये सौक में भी नहीं होता है तो Epsom Salt आप डाल सकते हैं मिट्टी में एक भाग मिला लीजिए एक भाग से थोड़ा सका मतलब एक भाग का तिहाई हिस्सा मिला लीजिए आप लोग तो Epsom Salt आप लोग डाल सकते हैं और Full Sunlight का प्लांट है रश्णी की बात करें तो Sunlight की बात करें तो Full Sunlight का ये प्लांट है Full Sunlight में रखें सेडी एरिया में तो ही वीसकस का कोई भी प्लांट हो सेडी एरिया में दोस्तों नहीं रखा जाता है तो Full Sunlight में इसे रखें जहां पर पूरे दिन की Sunlight आती हो अगर आपके पास Full Sunlight वाली जगे नहीं है तो कम से कम इसे 5-6 घंटे की Sunlight डेली मिलना चाहिए इस समय तो Winter Season चल रहा तो धूब बहुत हलकी हलकी होती है कोरा वगयरा बहुत ज़्यादा गिरता है तो इस समय क्या करना है आप लोग को जहां पर ज़्यादा Sunlight आती हो उस जगे पर इसको रखिए क्योंकि इस समय जो है Winter Season है इसका सीजन तो कम है फिर भी इसमें फ्लावर अब बात करती हूं इसके खाद कौन सी देना है तो गोवर की खाद भी दे सकते है और गनिक पतियों की खाद भी दे सकते हैं और Kitchen Waste का जो Liquid Fertilizer होता है वो आप दे सकते हैं वो जरूरी डाले इसमें Kitchen Waste का जो Liquid Fertilizer होता है और एक बात मैं बता दूँ आप लोगों को जो हैब्रिड हीवीसकस का जो प्लांट होता है या देसी वाला जो हीवीसकस होता है इसमें फंगल बहुत जल्दी लगते हैं तो फंगल के लिए मैंने आप लोगों को बताया है कि नीम ओयल का इस्तिमाल करें या नीम की पतियों का लिक्विट ज़र बनता है उससे आप इसको नहला सकते पूरे प्लांट को नहला दीजे तो इसमें कोई भी फंगल जल्दी अटेक नहीं करेगा हाला कि यह फ्लावरिंग वाला प्लांट है आप लोग देख सकते हैं मेरे प्लांट में कितनी खूबसूरत फूल खिले हुए हैं देखके जबता मेरे फेब्रैटी कलर है यलो तो आप लोग इस तरह से थोड़ा सा से केर करके इस प्लांट को आसानी से लगा सकते हैं देसी व अगलग प्लांट है दोनों की केयर में थोड़ा सा डिफरेंस होता है देशी वाला तो हर मतलब धूप उसको कुछ घंटों की कुछ मिनट की मिल जाए तो भी वो चल जाता लेकिन जो हैबरिट वाला हिबीसकस का प्लांट होता है इसको कुछ घंटों की सनलाइट जुरू मिल सकते हैं कि वीसकस में बहुत बहुत ज़्यादा वराइटी के प्लांट आते हैं और बहुत ज़्यादा कलर के आते हैं जो कलर आपको पसंदो वह आप ला सकते नर्सरी से और मैं तो यही कहूंगी कि आप विंटर सीजन में खरीद लीजिए नर्सरी से प्लांट को लेकिन रि को समर सीजन जैसे शुरू होता है, आपको फरवरी लास्ट में स्नाप्ष में उसलिए उसलों सु तब आप रिपोर्टिंग कर दिजेगा थाकि मतलब समर सीजन में फ्लावरींग अच्छी कर सके अजब फ्लावर अच्छी करेंगा तो आपको खूद अच्छा लगेंगा और इसके लिए जो गंपला मैं बताया जिस तरह से बताया उस तरह से आप लीजये और जो टीप्स मैंने दिया है थोड़ा आप लोग को इसकी growth के लिए, इसकी care के लिए, वो आप लोग जो हैं, इसी तरह care थोड़ा सा करके plant को आसानी से लगा सकते हैं, कोई देखिए दोस्तो एक बात में बताना चाहती हूँ, कोई भी प्लांट ऐसा नहीं होता है कि जो हम लगा नहीं सकते हैं, चाहे वो अडेनियम का हो, चाहे है रेड़ वाला ही बीसकस हो, कोई भी हो, बहुत आसानी से लगा सकते हैं, बस थोड़ा सा टिप्स पता हो, थोड मैं कहती हूँ सबी लोग लगा सकते क्योंकि कुछ जानकारी होती हैं जो हमें चाहिए होती है अगर वह जानकारी आपको है तो आप कोई भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए तो चलती हूं मिलती हूं अगले वीडियो में कोई नई जानकारी के साथ कोई नया टॉपिक को लेकर तब तक के लिए आप लोग जो है अपना ध्यान रखिए अपना लिए ग्राइब तक का के लिए टीए टॉपिक का लिए आट यूपिक को रोग जानकारी कन शेया नेसे को मिलती हूं मेरे लाइब टॉपिक एट लिए घडू जानकारी जानकरने अएड़ मेरे यूचिए वादू आटनकारी कर्णब का नद सक्क्या तो प्रुक्राइब